हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय कुमार पटेल आप सभी का मेरे चैनल victory with patel में स्वागत करता हूं। आज हम लोग दुर्ग संभाग के अंतर्गत बालोद जिला के बारे में विस्तृत अध्ययन करेंगे। बालोद जिला, बालोद जिला का गठन 2000 वर्ष 2012 में हुआ। बालोद जिला का गठन वर्ष 2012 में हुआ और बालोद जिला दुर्ग जिला से अलग होकर जिले के रूप में अस्तित्व में सामने आया वर्ष 2012 में। इस तरह से मात्र अगर जिला की बात करें तो मात्र जिला बालोद जिला का दुर्ग जिला है। बालोद जिला का गठन वर्ष 2012 में हुआ और बालोद जिला का मात्र जिला दुर्ग जिला है। साथ ही साथ जिला मुख्यालय की अगर बात करें, जिला मुख्यालय की बात करें तो बालोद जिला का जिला मुख्यालय बालोद ही है, बालोद ही है। साथ ही साथ समीपवर्ती, समीपवर्ती अगर जिले की बात करें, समीपवर्ती जिला, तो बालोद अपने समीपवर्ती दुर्ग, दुर्ग जिला, साथ ही साथ धमतरी जिला, दुर्ग, धमतरी, कांकेर और राजनांदगांव और राजनांदगांव की सीमा रेखा को स्पर्श करती है। दुर्ग, कांकेर, धमतरी और राजनांदगांव की सीमा रेखा को बालोद जिला स्पर्श करती है। इस तरह से समीपवर्ती अगर राज्य की बात करें, समीपवर्ती राज्य की बात करें तो बालोद किसी अन्य राज्य की सीमा रेखा को स्पर्श नहीं करती। इस तरह से बालोद एक भू आवेष्टित जिला है, एक भू आवेष्टित जिला है। भू आवेष्टित जिला मीन्स यह जिला किसी अन्य राज्यों की सीमा रेखा को स्पर्श नहीं करती है, न समुद्र सीमा को स्पर्श करती है। इस तरह से विधानसभा क्षेत्र की अगर बात करें तो विधानसभा क्षेत्र बालोद जिला के अंतर्गत तीन विधानसभा क्षेत्र आते हैं, जिसमें से अगर बात करें तो बालोद संचारी बालोद के नाम से, संचारी बालोद के नाम से, साथ ही साथ गुंडरदेही, साथ ही साथ गुंडरदेही और डोंडी लोहारा, डोंडी लोहारा विधानसभा क्षेत्र है, जिसमें से बात करें तो डोंडी लोहारा एक अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित विधानसभा क्षेत्र है। डोंडी लोहारा एक एसटी रिजर्व विधानसभा क्षेत्र है। इस तरह से आइए आपको अगर मैं जोड़ने की कोशिश करूं तो बालोद जिला का गठन वर्ष 2012 में हुआ, दुर्ग जिले से अलग होके जिले के स्वरूप में सामने आया। साथ ही साथ समीपवर्ती जिला की बात करें तो यह दुर्ग, दुर्ग, धमतरी, कांकेर, राजनांदगांव इन चार जिलों की सीमा रेखा को स्पर्श करती है। दुर्ग, धमतरी, कांकेर और राजनांदगांव। समीपवर्ती राज्य की बात करें तो बालोद एक भू आवेष्टित जिला है। छत्तीसगढ़ के संदर्भ में 2020 की स्थिति में 10 भू आवेष्टित जिले हैं। इसी तरह विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो तीन विधानसभा क्षेत्र बालोद जिले के अंतर्गत आते हैं, जिसमें से संचारी बालोद, गुंडरदेही और डोंडी लोहारा। डोंडी लोहारा एक अनुसूचित जनजाति विधानसभा क्षेत्र है, जहां से अभी महिला मंत्री हैं हमारे अनिला भेड़िया जी, श्रीमती अनिला भेड़िया जी। आइए बालोद जिला का मैप के थ्रू हम लोग तथ्यों को मेमोराइज करने की कोशिश करेंगे, जिससे सारी चीज़ें हमें लंबे समय के लिए मेमोराइज रहे और एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ से हमें हर चीज़ याद आए। तो बालोद अगर ज़िला को मैं बनाना चाहूँ तो कुछ इस तरह से मैं बना रहा हूँ बालोद ज़िला। बालोद ज़िला में देखें तो एक नेशनल हाईवे, एक national highway, national highway 930, national highway 930, साथ ही साथ एक स्टेट हाईवे, एक स्टेट हाईवे की अगर बात करें तो स्टेट हाईवे 5 यहाँ से क्रॉस होती है। जगहों को अगर देखें तो बालोद, बालोद, गुरूर, दल्ली राजहरा, डोंडी लोहारा, गुंडरदेही, गुंडरदेही, इस तरह से जगहों को हम लोग देखेंगे, जिसमें बालोद के अंतर्गत ही देखेंगे हम लोग ककरा भाठा, करका, करका भाठा और करही बदर, करही भदर। गुरूर के अंतर्गत ही हम लोग देखेंगे, अगर देखें गुरूर के अंदर तो चिरचारी, चिरचारी और सोरर, ये जगहें हैं। इन जगहों को हम लोग देखेंगे, कहीं ना कहीं वो किसी दृष्टि से इम्पोर्टेंट है ही। साथ ही साथ गुरूर के पास ही पटेचुआ की पहाड़ी से एक नदी है, खारून नदी, खारून नदी पटेचुआ की पहाड़ी से, पटेचुआ की पहाड़ी। साथ ही साथ देखें तो एक तांदुला नदी, तांदुला नदी भानु प्रतापपुर उच्च भूमि से इसका उद्गम है। भानु प्रतापपुर उच्च भूमि से, भानु प्रतापपुर उच्च भूमि से। यहीं पे बात करें तो तांदुला परियोजना है, तांदुला परियोजना। गुंडरदेही से ही अगर बात करें तो एक सहायक नदी है गोंदली नदी, गोंदली नदी और इसी के नाम से एक गोंदली परियोजना। डोंडी लोहारा उच्च भूमि से एक नदी है खरखरा नदी, खरखरा नदी और खरखरा परियोजना, खरखरा परियोजना। और डोंडी लोहारा के पास से हम लोग देखेंगे ग्राम खपरी, इसी के अंतर्गत देखेंगे खपरी। तो इस तरह से वन बाय वन हम लोग जगहों को डील करते चले जाएंगे। तो देखिए, हमने बेसिक तथ्यों को देखा कि बालोद जिला का गठन वर्ष 2012 में दुर्ग जिले से अलग होके हुआ है। इसी तरह आगे देखें तो एक नेशनल हाईवे, नेशनल हाईवे 930 की बात कर रहे हैं हम लोग, और एक स्टेट हाईवे 05। नेशनल हाईवे 930 का 115.4 किलोमीटर, लगभग 115 किलोमीटर और 606 किलोमीटर। स्टेट हाईवे 5 छत्तीसगढ़ राज्य की सबसे लंबी राजकीय राजमार्ग है। उसी तरह 930 115.4 या 115 आप याद रख सकते हैं, 115 किलोमीटर नेशनल हाईवे 930 की है। आगे इन्हीं जगहों को अगर बात करें तो सबसे पहले अगर बालोद देखें तो बालोद, बालोद के अंतर्गत ही यह एक जिला मुख्यालय है, बालोद जिला मुख्यालय है, एक विधानसभा क्षेत्र है, एक विधानसभा, एक विधानसभा क्षेत्र है। और इसी के अंतर्गत बालोद तहसील, बालोद तहसील के अंतर्गत हमें करका, करका भाटा मिलेगा। करका भाटा में माँ दंतेश्वरी शक्कर कारखाना है, माँ दंतेश्वरी शक्कर कारखाना है, शक्कर कारखाना है। वर्ष 2009 में स्थापित। करका भाटा में माँ दंतेश्वरी शक्कर कारखाना है। इसी तरह ही बालोद दुर्ग रोड में हम लोग देखेंगे झलमला, झलमला जहाँ गंगा मैया का मंदिर है, गंगा मैया का मंदिर है। नवरात्र के समय, नवरात्र के समय के समय मेला का आयोजन किया जाता है, मेला का आयोजन किया जाता है। इस तरह से जगहों को देखें तो बालोद जिला मुख्यालय है, विधानसभा क्षेत्र है। करका भाठा में मां दंतेश्वरी शक्कर कारखाना है, वर्ष 2009 में स्थापित। साथ ही साथ देखें तो झलमला, बालोद दुर्ग रोड में हमें झलमला मिलेगा, जहां गंगा मैया का एक प्रसिद्ध मंदिर है। नवरात्र के समय में यहाँ पे मेला का आयोजन किया जाता है। तो आइए और अन्य तथ्यों को, अन्य पहलुओं को हम लोग छूने की कोशिश करते हैं। इसी तरह आगे बढ़ें तो गुरूर तहसील के अंतर्गत देखते हैं। गुरूर, गुरूर के अंतर्गत यहाँ पे पलारी का शिव मंदिर है, पलारी का शिव मंदिर है, पलारी का शिव मंदिर है। साथ ही साथ महापाषाण, महापाषाण, महापाषाण साक्ष्य मिलता है यहाँ से, महापाषाण काल साक्ष्य मिलता है यहाँ से। और ही बात करें तो यहाँ पे बहादुर कलारिन का माची है, बहादुर कलारिन का माची है, बहादुर कलारिन का माची है। यह एक स्मारक है, यह एक स्मारक है, यह एक स्मारक है। यह क्वेश्चन पूछा गया है कि बहादुर कलारन कलारिन का माची क्या है, तो यह एक स्मारक के रूप में है, गुरूर के अंतर्गत है। पलारी का शिव मंदिर महापाषाणकालीन साक्ष्य है। यहाँ पे बहादुर कलारिन का माची है जो कि एक स्मारक है। यह क्वेश्चन पूछा गया है। इसी के अंतर्गत हम लोग चिरचारी और सोरर भी देखेंगे, महापाषाण काल घेरे के रूप में हम लोग देखेंगे उसको। इसी के साथ में आगे देखते हैं, अगर बात करें डोंडी लोहारा की, डोंडी लोहारा की हम लोग देखें डोंडी लोहारा की, तो यहाँ पे खपरी नामक ग्राम में, यहाँ पे खपरी नामक, खपरी नामक ग्राम में कुकुरदेव का मंदिर है। खपरी नामक ग्राम में कुकुरदेव का मंदिर है, कुकुरदेव का मंदिर है। यह एक शिव मंदिर है, यह एक शिव मंदिर है। बंजारा नामक एक साहूकार ने, बंजारा नामक, बंजारा नामक साहूकार ने, बंजारा नामक साहूकार ने अपने कुत्ते के मर जाने की याद में, अपने कुत्ते के मर जाने की याद में कुत्ते के मर जाने की याद में यहाँ पे कुकुरदेव मंदिर का निर्माण करवाया, जो कि एक वास्तव में एक शिव मंदिर है। बंजारा नामक साहूकार ने अपने कुत्ते के मर जाने पे उसकी याद में यहाँ पे कुकुरदेव मंदिर का निर्माण करवाया, डोंडी लोहारा बालोद जिला के अंतर्गत। तो इसको हम लोग देखेंगे ही। साथ ही साथ आगे और देखें, जोड़ने की कोशिश करूं तो हमने गुरूर के अंदर देखा पलारी का शिव मंदिर, महापाषाणकालीन साक्ष्य, बहादुर कलारिन का माची, यह एक स्मारक है। डोंडी लोहारा के अंतर्गत खपरी नामक ग्राम में कुकुरदेव का मंदिर है, यह एक शिव मंदिर है। बंजारा नामक साहूकार ने अपने कुत्ते के मर जाने की याद में इस मंदिर का निर्माण करवाया था। तो इस तरह से हमने वन बाय वन जगहों को हम लोग देखते चले जा रहे हैं। आइए आगे अन्य तथ्यों की अगर बात करें, यहाँ पे खनिज के रूप में अगर देखें, खनिज की अगर बात करें तो खनिज के रूप में हमें लौह अयस्क की प्राप्ति होगी और लौह अयस्क हमें दल्ली राजहरा से, दल्ली राजहरा और डोंडी लोहारा से, डोंडी डोंडी लोहारा से हमें प्राप्त होता है। डोंडी लोहारा और दल्ली राजहरा से हमें खनिज की प्राप्ति होती है। दल्ली राजहरा ये वही जगह है जिसमें लौह अयस्क कच्चे माल के लिए Bhilai steel plant, Bhilai steel plant को लौह अयस्क की आपूर्ति यहाँ से की जाती थी, जो कि अब वर्तमान में लगभग ख़त्म हो चुका है। इसलिए अब भिलाई स्टील प्लांट को लौह अयस्क की आपूर्ति रावघाट की पहाड़ी से किया जा रहा है। तो इस जगह पहले लौह अयस्क के लिए इम्पोर्टेंट है, जो कि अब लगभग ख़त्म हो चुका है। और हमने देखा डोंडी लोहारा से। उसी तरह अगर पाषाण घेरे की अगर बात करें, पाषाण, पाषाण घेरा की अगर बात करें तो यहाँ पे हमें चिरचारी, चिरचारी, सोरर और करही भदर, करही भदर, इन जगहों से हमें पाषाण घेरा की प्राप्ति होती है। करही भदर बालोद के अंतर्गत, चिरचारी और सोरर गुरूर के अंतर्गत देखने को मिलेगा। एक महापाषाण पाषाण घेरा के अंतर्गत पाषाणकालीन लोग को मर जाने के बाद उनके शव को दफना के उसके ऊपर बड़े-बड़े पत्थरों को लाद दिया जाता था, वही पाषाण घेरा कहलाता है। जो कि बालोद जिला से अगर बात करें तो चिरचारी, सोरर और करही भदर से हमें पाषाण घेरे की प्राप्ति होती है। तो इस तरह से हमने देखा इन जगहों को। आगे अगर बात करें नदियों की, अगर नदियों की अगर बात करें तो प्रमुख रूप से तांदुला नदी, तांदुला नदी, तांदुला नदी का उद्गम अगर देखें, उद्गम की बात करें तो ये भानु प्रतापपुर, भानु प्रतापपुर दुर्ग उच्च भूमि से, भानु प्रतापपुर उच्च भूमि से कांकेर जिले से इसका उद्गम है। लंबाई की अगर बात करें तो चौंसठ किलोमीटर लंबाई है। और इसी नदी पे परियोजना भी हम लोग देखेंगे जो कि तांदुला परियोजना है, छत्तीसगढ़ की प्रथम परियोजना है वर्ष 1913 में। इस तरह से नदियों को देखें तो तांदुला नदी, साथ ही साथ इसकी सहायक नदी है गोंदली नदी, गोंदली नदी गुंडरदेही के अंतर्गत। और बात करें तो खरखरा नदी, खरखरा नदी ये डोंडी लोहारा उद्गम की बात करें तो डोंडी लोहारा उच्च भूमि से, डोंडी लोहारा उच्च भूमि से इसका उद्गम है। इसी तरह अगर बात करें खारून नदी की, खारून नदी की तो उद्गम इसका, खारून नदी का उद्गम पटेचुआ की पहाड़ी से हुआ है। पटेचुआ की पहाड़ी, पटेचुआ की पहाड़ी से हुआ है। और इसी खारून नदी के तट पे रायपुर शहर बसा हुआ है या रायपुर शहर स्थित है। यह क्वेश्चन पूछा जाता है। तो नदियों में प्रमुख रूप से हमने देखा तांदुला नदी, गोंदली नदी, खरखरा नदी और खारून नदी। गोंदली नदी तांदुला नदी की सहायक नदी ही है। तो इस तरह से हमने नदियों को देखा प्रमुख रूप से। इन्हीं नदियों में कुछ नदी या बांध परियोजना के रूप में हम लोग देखेंगे। नदी या बांध परियोजना की अगर बात करें, नदी या बांध परियोजना की अगर बात करें, परियोजना की बात करें तो प्रमुख रूप से हम लोग देखेंगे पहला तांदुला, तांदुला परियोजना, तांदुला परियोजना वर्ष 1913 में छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ की प्रथम परियोजना थी। छत्तीसगढ़ की, छत्तीसगढ़ की प्रथम परियोजना तांदुला परियोजना तांदुला नदी पे। साथ ही साथ अगर बात करें अन्य परियोजना की तो गोंदली परियोजना, गोंदली परियोजना गोंदली नदी पे है। साथ ही साथ खरखरा परियोजना, खरखरा परियोजना, खरखरा परियोजना खरखरा नदी पे। ये खरखरा परियोजना या खरखरा परियोजना जिस नदी पे है, खरखरा नदी पे, और जो बांध बना है यह मिट्टी निर्मित बांध है, मिट्टी निर्मित, मिट्टी निर्मित बांध है। छत्तीसगढ़ का मिट्टी निर्मित बांध खरखरा बांध, खरखरा परियोजना खरखरा नदी के अंतर्गत। तो हमने वन बाय वन इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगर मिट्टी निर्मित बांध कौन सा है तो खरखरा बांध, जहाँ पे खरखरा परियोजना खरखरा नदी पे संचालित है। तो इस तरह से हमने वन बाय वन जगहों को देखा। विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो बालोद, गुंडरदेही और डोंडी लोहारा विधानसभा क्षेत्र है। और डोंडी लोहारा विधानसभा क्षेत्र से, डोंडी लोहारा विधानसभा क्षेत्र से बात करें तो श्रीमती अनिला भेड़िया, अनिला भेड़िया, श्रीमती अनिला भेड़िया यहाँ से अभी भूपेश सरकार के अंतर्गत कैबिनेट मंत्री हैं। और मंत्रालय की अगर बात करें तो महिला एवं बाल विकास एवं समाज कल्याण विभाग इनके पास है। महिला, महिला एवं बाल विकास, महिला एवं बाल विकास तथा समाज कल्याण विभाग, तथा समाज कल्याण विभाग, समाज कल्याण विभाग इनके पास है। छत्तीसगढ़ की महिला मंत्री की बात करें तो महिला मंत्री की बात करें तो अनिला भेड़िया, श्रीमती अनिला भेड़िया डोंडी लोहारा से हैं, जिनके पास मंत्रालय महिला एवं बाल विकास तथा समाज कल्याण मंत्रालय इन्हीं के पास है। तो हमने वन बाय वन बालोद जिले के बारे में महत्वपूर्ण तथ्यों को देखे जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है, है ना। तो ये अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो, अगर आप मेरे चैनल में पहली बार हैं और अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह के आपको स्टडी अपडेट्स हमेशा मिलते रहें। Thank you.